जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं जो BA BSc BCom third year है 5th Semester में, जो co curricular course के अंदर आपका एग्जाम हो रहा है analytic ability and digital awareness का, उस क्लास के बारे में हम लोग आज चर्चा करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, 7 तारीख को जो JNCU University का एग्जाम होने वाला है 7 फरवरी को, ठीक है, उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देखिएगा। और भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से आप बिलोंग करते हैं और आपका co curricular course के अंदर आपका एग्जाम हो रहा है analytic ability and digital awareness का, तो आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न इसमें देखते हैं आपका क्या पूछा है। देखिए पहला प्रश्न आपका पूछा है, प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किया जाता है। ठीक है, जो प्रिंट किया जाता है, प्रिंट करने के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किया जाता है, तो फाइल सेलेक्ट करते हैं पहले। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है। प्रश्न नंबर 2 आपका पूछा है दोस्तों, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं। प्रोसेसर के मुख्य तीन भाग कौन कौन से होते हैं? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सीपीयू और रजिस्टर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। ये जितने प्रश्न हैं दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में आपके पूछे जा चुके हैं। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है और ये आपकी जिम्मेदारी है, इस क्लास को जरूर शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 3 क्या है, सीपीयू का कौन सा भाग आंकलन करता है और निर्णय लेता है? बताइए, जो सीपीयू का दोस्तों पूछ रहा है, सीपीयू का कौन सा भाग होता है जो आंकलन करता है यानी जांच करता है और निर्णय लेता है? तो दोस्तों जो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, एएलयू जिसे बोलते हैं, ये क्या करता है? आंकलन करता है, जांचता है और उसका निर्णय करता है जो भी इनपुट दिया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 4 आपका पूछा है दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को इंफॉर्मेशन करता है कहलाता है, तो प्रोसेसर कहलाता है भैया। ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डाटा को इंफॉर्मेशन करता है उसे क्या कहलाता है, वह क्या कहलाता है, तो प्रोसेसर कहलाता है। ठीक है, चौथे का ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। चलिए पांचवा नंबर प्रश्न क्या है, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग सीपीयू होता है दोस्तों। ठीक है, सीपीयू होता है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे आपको क्या है, प्रश्न नंबर 6 आपका पूछा है इसमें, सीपीयू का वह भाग जो कंप्यूटर के अन्य सभी उपकरणों की गतिविधियों को समन्वित यानी कोऑर्डिनेट तथा नियंत्रित यानी कंट्रोल करता है कहलाता है। बताइए सीपीयू का वह कौन सा भाग है दोस्तों जो कंप्यूटर के सभी उपकरणों जो गतिविधियां होती हैं प्रोसेसिंग की, ठीक है, उसे क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है और नियंत्रण यानी कंट्रोल करता है, तो वह दोस्तों कंट्रोल यूनिट होता है सीयू। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है। प्रश्न नंबर सात पूछा है दोस्तों, कंप्यूटर घड़ी सिस्टम क्लॉक को स्पीड की गणना की जाती है, ठीक है। कंप्यूटर घड़ी के स्पीड की गणना की जाती है तो मेगा हर्ट्ज में की जाती है भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर आठ पूछा है, बायोस का पूरा नाम है, ठीक है। ये लगभग लगभग हर एग्जाम में पूछ रहा है, हंड्रेड परसेंट आएगा आपके एग्जाम में, तो याद रखेंगे बायोस का पूरा नाम बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है, ठीक है। कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी आपके फुल फॉर्म है, और एक प्रश्न और मैं बता देखिए dot in dot E D U, ठीक है, डॉट कॉम हो गया, ठीक है, और डॉट ओ आर जी हो गया, ओ आर जी, ठीक है। इससे संबंधित भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ के जाइएगा, मैं बता दे रहा हूँ और क्लास भी करा दूंगा, ठीक है। चलिए आठवें का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर नौ क्या है, कंप्यूटर प्रणाली का आधार कौन सी संख्या प्रणाली है? जो कंप्यूटर प्रणाली का आधार है कौन सी संख्या प्रणाली है भैया? तो द्विधारी पद्धति जिसे बाइनरी सिस्टम कहते हैं, जीरो वन, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला प्रश्न आपका देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर दस पूछा है, इनमें से कौन सी कमांड की सहायता से हम किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हैं? बचा मतलब क्या होता है? Save, S A V E, save कर सकते हैं, तो कंट्रोल प्लस एस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए जो हिंदी में पूछता है ना, ये थोड़ा टफ पूछता है, ठीक है, लेकिन बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा जब भी प्रश्न को पढ़िएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह आपका पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ठीक है, आपका ये तीन ऑप्शन दिया है और देखना है कैसे सही है। जी यू आई का फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, बिल्कुल सही है। वी डी यू दिया है विजुअल डिस्प्ले यूनिट, बिल्कुल सही है। A L U arithmetic logic unit, नहीं यहाँ गलत है, देखिए यहाँ आल दिया है, ठीक है, अर्थमेटिक देना चाहिए था, तो ये वाला हमारा गलत हो जाएगा, पहला और दूसरा सही हो जाएगा, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पहला और दूसरा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका क्या है। प्रश्न नंबर बारह पूछा है दोस्तों, फ्लैश ड्राइव को किस नाम से जाना जाता है? तो जो फ्लैश ड्राइव होते हैं दोस्तों, तो इसे पेन ड्राइव के रूप में जाना जाता है, ठीक है, पेन ड्राइव के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या पूछा है। प्रश्न नंबर तेरह पूछा है, द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर्स में प्रायः किसका प्रयोग होता है? देखिए जो ये कंप्यूटर पीढ़ी है ना, इससे संबंधित कम से कम आपके दो से लेकर के पाँच प्रश्न के बीच में पूछ रहा है हर एग्जाम में, ठीक है। तो मैं इसलिए बता दे रहा हूँ, देखिए अगर मैं नहीं पढ़ा पाता हूँ तो आप कहीं ना कहीं पढ़ेंगे, तो इस पॉइंट को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। दो से पाँच प्रश्न के बीच में पूछता है और पूछ रहा है पीढ़ी से संबंधित। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है, द्वितीय पीढ़ी कंप्यूटर्स में प्रायः किसका प्रयोग होता था? तो किसका होता था भैया? ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता था द्वितीय पीढ़ी में, ठीक है। तो सर पहली पीढ़ी में किसका प्रयोग होता था?
दूसरी में, तीसरी में, ठीक है। पांच पीढ़ियां हैं कंप्यूटर की, इस पॉइंट को भी याद रखिए। देखिए मैं पांचों बता दे रहा हूँ, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, इसमें से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखिए कंप्यूटर की कुल पांच पीढ़ियां हैं प्रेजेंट टाइम में। पहली पीढ़ी कौन थी भैया? पहली पीढ़ी थी आपकी वैक्यूम ट्यूब, ठीक है। इसका जो काल था 1940 से 1956 था, ठीक है। ये जो 1940 से 1956 है दोस्तों, ये कभी क्या होता है, कभी एक साल आगे हो जाता है, कभी एक साल पीछे हो जाता है, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। जो दूसरी पीढ़ी का कंप्यूटर है ट्रांजिस्टर, अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है, इसका काल कितना था? 1956 से उन्नीस ठीक है। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर को एकीकृत कंप्यूटर, एकीकृत सर्किट से नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका काल उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक रहा। चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर, इसे माइक्रो प्रोसेसर बोलते हैं, ठीक है। ये उन्नीस सौ इकहत्तर से लेकर के वर्तमान तक है अभी तक। और ये पांचवी पीढ़ी का कंप्यूटर कौन है? 1980 से वर्तमान तक है अभी तक, ठीक है। इसमें मैं कुछ पढ़ा दे रहा हूँ पांचवी पांचवी पीढ़ी में। देखिए इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में U L S I ultra large scale integration technology वाले प्रोसेसर का इस्तेमाल होता है पांचवी पीढ़ी में, ठीक है। इन कंप्यूटरों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी ए आई का इस्तेमाल किया जाता है पांचवी पीढ़ी में। इस पॉइंट को याद रखिएगा। याद रखिए ये जो काल है ना, काल भी पूछ रहा है, याद रखिएगा भैया, ठीक है। इसलिए मैंने बता दिया आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से। देखिए प्रश्न नंबर चौदह क्या पूछा है, द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर का कार्यकाल कितना था। देखिए यहाँ पर आपका पूछ लिया है, ठीक है। इसी तरह से प्रश्न पूछेगा आपके एग्जाम में। अभी मैंने पढ़ाया है दूसरी पीढ़ी का जो कार्यकाल है, बताइए कितना है। हवा में पढ़ेंगे तो बिल्कुल याद नहीं होगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ तिरसठ, ठीक है, याद रखिएगा। एक साल आगे पीछे भी हो जाता है, तो इस पॉइंट को भी याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या है। प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है। ये भी लगभग लगभग हर एग्जाम में पूछ रहा है। दो दिसंबर को, ठीक है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सोलह क्या पूछा है, बुनियादी कंप्यूटर प्रोसेसिंग चक्र है, ठीक है। बुनियादी मतलब क्या होता है दोस्तों, शुरुआत, ठीक है। शुरुआती कंप्यूटर प्रोसेसिंग क्या होता है, शुरू में सबसे पहले कंप्यूटर में क्या होता है प्रोसेसिंग में, पहले हम इनपुट डालते हैं, फिर वो प्रोसेस करता है, उसके बाद हमें आउटपुट देता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है। प्रश्न नंबर सत्रह पूछा है दोस्तों आपसे इसमें, देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन क्या है। ये सीपीयू का, ठीक है, सीपीयू का फंक्शन पूछ रहा है दोस्तों क्या है। इनवॉइस बनाता है सीपीयू, गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, तो बिल्कुल सही है भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी वाला हमारा करेक्ट है। सीपीयू क्या करता है, गणनाएं और प्रोसेसिंग करता है, जो भी यूनिट डालते हैं प्रोसेसिंग में, ठीक है, प्रोसेसिंग करता है और उसकी गणना भी करता है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे क्या है।
प्रश्न नंबर अट्ठारह है, कंप्यूटर सुरक्षा का जनक कौन है? ये हंड्रेड परसेंट आएगा, ठीक है, लिख के रख लीजिए। आज तक मैंने जितने भी दोस्तों सॉल्व कराए हैं paper ना Analytic Ability का, उसमें ये हमेशा पूछ रहा है, ठीक है, कंप्यूटर सुरक्षा के जनक कौन है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये इसके कौन है? August Kirchhoff, option number A correct है। और दोस्तों अगर आप paper देखना चाहते हैं Analytic Ability का, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या है, Playlist का लिंक है, उसमें मैंने कई सारे कॉलेजों का paper सॉल्व कराया है, ठीक है, Analytic Ability का। तो इस क्लास को अटेंड करने के बाद वो paper को भी देख सकते हैं, ठीक है, Playlist में लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिएगा। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका क्या पूछा है दोस्तों, भारत में साइबर अपराध कानून कब बना? भारत में साइबर अपराध कानून दोस्तों सूचना तकनीक कानून सन 2000 और सूचना तकनीक संशोधन कानून सन 2008 दोनों बना था, ठीक है, ए और बी हमारा दोनों सही है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका। दोनों को याद रखिए, याद रखिए कभी कभी एग्जाम में दोस्तों ये नहीं पूछता है, ये वाला पूछता है, और ये नहीं पूछेगा तो इसको पूछता है, ठीक है, मतलब ऑप्शन में देता है आपके, तो बहुत ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा दोनों को। चलिए बीस नंबर प्रश्न आपका क्या है, ऐसे वायरस जो समय बीतने पर या किसी खास तारीख को चलते हैं कहलाते हैं। तो भैया किसी खास तारीख को चलते हैं, पाँच तारीख को बम लगाने वाला है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, टाइम बम, ठीक है। ये कौन सा वायरस है जो टाइम बीतने पर खास तारीख को चलते हैं कहलाते हैं टाइम बम, ठीक है, बीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर इक्कीस है आपका, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग को रिपेयर करने के लिए इंटरनेट पर सामान्यतः बिना प्रभार के मिलने वाला सॉफ्टवेयर है, कौन सा है भैया, कौन सा सॉफ्टवेयर है? तो पैच है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपसे रिक्वेस्ट है इस क्लास को शेयर जरूर करिएगा। प्रश्न नंबर बाईस क्या है, निम्न में से कौन इंटरनेट तथा ईमेल से संबंधित है? बताइए कौन इस, ये चार ऑप्शन दिया है, पूछ रहा है इनमें से कौन इंटरनेट और ईमेल से संबंधित है। तो जो वायरस भैया ये क्या है, इंटरनेट और ईमेल दोनों से संबंधित है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर तेईस देखेंगे आपका क्या पूछा है, साइबर स्पेस किसके द्वारा गढ़ा गया था? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी हंड्रेड परसेंट आएगा, याद रखिएगा। साइबर स्पेस शब्द जो गढ़े थे दोस्तों ये विलियम गिब्सन थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या पूछा है, प्रश्न नंबर चौबीस पूछा है, किस वर्ष साइबर प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हैकिंग एक व्यवहारिक अपराध और चिंता का विषय बन गया था? तो 1970 में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका।
अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर पच्चीस पूछा है, ये नापाक हैकर हैं और इसका मुख्य उद्देश्य साइबर अपराध कर साइबर अपराध करके अधिक लाभ कमाना है, ठीक है, अधिक रहेगा यहाँ पर, अधिक लाभ कमाना है। यहाँ संदर्भित वे कौन हैं बताइए। ये दोस्तों दो कॉलेजों में पूछ चुका है आपका, ठीक है, दो कॉलेजों में पूछा था। ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट है, करेक्ट है, ठीक है, ब्लैक हैट हैकर्स। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखेंगे इसे। छब्बीस नंबर प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम मजबूत सुरक्षा एन्क्रिप्शन मानक है? तो डब्ल्यू टी पी है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, सत्ताईस नंबर प्रश्न है, मालिक यानी ऑनर की अनुम-, अनुमति के बिना डाटा या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को कॉपी बनाना क्या कहलाता है? मालिक के बिना, ठीक है, मालिक के बिना दोस्तों डाटा या कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर अगर हम कॉपी करेंगे तो वो क्या कहलाएगा? तो वह सॉफ्टवेयर पायरेसी कहलाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर अट्ठाईस क्या पूछा है, ट्रेंड माइक्रो एक है, बताइए ट्रेंड माइक्रो क्या भैया? तो यह एक एंटीवायरस प्रोग्राम है, ठीक है, ट्रेंड माइक्रो। चलिए अगला प्रश्न आपका देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर उनतीस है, इनमें से कौन एक एंटीवायरस है? ठीक है, चार ऑप्शन दिया, पूछ रहा है कौन एक एंटीवायरस भैया, तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है, एंटीवायरस, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर तीस क्या है, डिजिटल हस्ताक्षर एक प्रकार से, बताइए डिजिटल हस्ताक्षर एक प्रकार से क्या है भैया, सूचना को इनक्रिप्ट करना है, ठीक है, डिजिटल हस्ताक्षर क्या है, एक प्रकार से सूचना को इनक्रिप्ट करना। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, ठीक है, शेयर जरूर कर दीजिएगा इस क्लास को, अच्छा लगता है तो लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आपकी जो भी क्यूरी होगी उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है, आपके सभी सवालों के जवाब दिए जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।